हेलो दोस्तों, MS Civilstudy पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं शरीर के प्रमुख अद्भुत तथ्य के बारे में। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और घंटी को बजा दीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो जो हमारा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है वो यह है, मनुष्य की खोपड़ी में हड्डी की संख्या होती है। तो मनुष्य की जो हम खोपड़ी होती है उसमें हड्डी की संख्या होती है वो है आठ। एंड हम जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है वो है, मनुष्य का हृदय धड़कता है। तो जो मनुष्य का हृदय धड़कता है उसका आंसर है बहत्तर बार प्रति मिनट में, मतलब एक मिनट में बहत्तर बार मनुष्य का हृदय धड़कता है। एंड हम थर्ड नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, स्वस्थ मनुष्य का श्वसन दर कितना होता है। तो स्वस्थ मनुष्य का श्वसन दर कितना होता है, तो इसका जो आंसर है वह होता है सोलह से अठारह बार। एंड हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो मस्तिष्क का वजन होता है। जो हमारा मस्तिष्क का वजन होता है इसका आंसर है एक बारह सौ पचास से चौदह सौ ग्राम हमारा मस्तिष्क का वजन होता है। एंड थर्ड नंबर हमारा क्वेश्चन है, किडनी का वजन होता है। जो हमारा किडनी का वजन होता है इसका आंसर है डेढ़ सौ ग्राम, यानी कि हमारा किडनी का वजन डेढ़ सौ ग्राम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है। तो इसका जो सही आंसर है वो है फीमर, जो कि जांघ में पाई जाती है। ये शरीर की सबसे बड़ी हड्डी में एक मानी जाती है। एंड नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है, शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है। यह सबसे छोटी हड्डी है, तो आंसर है इसका स्टेपिज, जो कि कान में पाई जाती है। ये शरीर की सबसे छोटी हड्डी में से एक मानी जाती है। एंड हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, शरीर में सबसे मजबूत हड्डी है। तो जो हमारी शरीर में सबसे मजबूत हड्डी है इसका आंसर है जबड़े की। तो मतलब जो हमारे दांतों के पास लगी होती है वो सबसे मजबूत हड्डी मानी जाती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जो वो है, शरीर का सबसे कठोर तत्व है। तो हमारे शरीर में जो सबसे कठोर तत्व है इसका आंसर है एनामिल। एनामिल हमारे शरीर का सबसे कठोर तत्व में एक माना जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य मनुष्य का रक्तचाप होता है। जो हमारा सामान्य मनुष्य का रक्तचाप होता है वो एक सौ बीस प्रति अस्सी मिलीमीटर की दर से होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में जल की मात्रा होती है। तो जो हमारे मानव शरीर में जल की मात्रा होती है इसका आंसर है पैंसठ से अस्सी परसेंट एक मनुष्य के शरीर में जल की मात्रा होती है। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो वह है, रक्त की मात्रा शरीर के भार का होता है, यानी कि रक्त की मात्रा शरीर के कितने परसेंट होता है, तो आंसर है इसका सेवन परसेंट रक्त की मात्रा शरीर के भार का बराबर होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, मनुष्य में रक्त की मात्रा होती है, तो मनुष्य में जो रक्त की मात्रा होती है इसका आंसर है पाँच से छः लीटर एक स्वस्थ मनुष्य के अंदर रक्त की मात्रा होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो जो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है मानव रक्त का पीएच मान होता है, तो जो मानव रक्त का पीएच मान होता है इसका आंसर है सेवन पॉइंट फाइव, जो कि पीएच वैल्यू मानव रक्त की होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो रक्त को शुद्ध करता है, तो इसका जो आंसर है वो किडनी, किडनी रक्त को शुद्ध करते हैं। और हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो वह है लाल रक्त कण का निर्माण होता है, तो जो हमारी लाल रक्त कणिकाएं होती हैं उनका निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। एंड हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है लाल रक्त कणिका का जीवन काल कितने दिन का होता है, यानी कि लाल रक्त कणिका का जीवन काल होता है तो वह 20 से 120 दिन तक लाल रक्त कणिका का जीवन काल होता है। एंड हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है श्वेत रक्त कण का जीवन काल होता है, तो जो हमारी श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं उनका जीवन काल दो से चार दिन तक होता है। एंड हम जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है श्वेत रक्त कण को कहाँ कहा जाता है, मतलब डब्ल्यू बी सी जो हमारी होती है उसे क्या कहा जाता है, तो उसका नाम है ल्यूकोसाइट। तो जो हमारी श्वेत रक्त कण का कणिकाएं होती है उसको हम ल्यूकोसाइट कहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और इसके आगे के क्वेश्चन के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो पे बात करते हैं। तो तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।